Hello friends, welcome to best recap. आज हम आपके लिए एक A War Movie को एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। मूवी का नाम है द वाल। यह मूवी दो अमेरिकी sniper की कहानी है जिन्हें Iraq में एक मिशन पर भेजा जाता है, जहां उनका सामना एक ऐसे इराकी sniper से होता है जो अकेला ही कई अमेरिकी सैनिकों को मार चुका होता है। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मूवी की शुरुआत में हमें Iraq की सिचुएशन को दिखाया जाता है जहां पर युद्ध खत्म हो चुका होता है, पर अमेरिकी सेना ने अपने दो स्नाइपर्स जिनका नाम मैथ्यूज और आइसेक होता है, उन्हें वहां की pipeline पर नजर रखने के लिए भेजा होता है कि वहां कोई दुश्मन तो नहीं, और वो वहां पर आते ही काम पर लग जाते हैं। दोनों अपनी sniper गन से वहां की हर हलचल पर नजर रखते हैं और दुश्मन को ढूंढने लगते हैं। देखते देखते बीस घंटे बीत जाते हैं और मैथ्यूज के सैबर का बांध टूटने लगता है। वह आइसैक से कहता है कि मुझे नहीं लगता यहाँ पर कोई दुश्मन मौजूद होगा, क्योंकि यहाँ पर चारों तरफ सिर्फ लाशें ही लाशें पड़ी हुई हैं और कोई भी हलचल नहीं हो रही है, इसलिए अब वह बाहर जाकर सिचुएशन का जायजा लेगा। लेकिन आइजैक उसे कहता है कि वह ऐसा ना करे, क्योंकि शायद ये उनके लिए बहुत बड़ा जाल है और यह सिर्फ एक ही आदमी कर सकता है जिसका नाम जुबा है। जवाब में मैथ्यू आइसैक से कहता है कि हमें यहाँ पर बीस घंटे हो गए हैं और पिछले बीस घंटे में हमने यहाँ पर कोई भी हलचल नहीं देखी है, जिसका मतलब है कि यहाँ पर कोई भी नहीं है। आइसैक मैथ्यू से दोबारा रुकने के लिए बोलता है और कहते हैं कि अगर वहाँ पर कोई भी sniper हुआ तो वो तुम्हें देखते ही गोली मार देगा, जिसके कारण मैथ्यू कुछ देर और वहीं रुक जाता है। पर कुछ देर बाद वो परेशान होने लगता है और आइसैक से कहता है कि यह तुम्हारा वहम है कि वहाँ कोई दुश्मन मौजूद है, क्योंकि इतनी देर में तो कोई भी परेशान हो सकता है। इतना कहते ही वह खड़ा हो जाता है और कहता है कि वो खुद कंस्ट्रक्शन साइट पर जाकर देखेगा कि वहाँ क्या हुआ है, अगर वो चाहे तो उसे पीछे से कवर कर सकता है। इतना सब कहकर मैथ्यूज वहाँ से कंस्ट्रक्शन साइट पर जाने लगता है और आइजैक उस पर पीछे से नजर रखता है। मैथ्यूज जैसे जैसे आगे बढ़ता है उसे चारों तरफ सिर्फ लाशें ही लाशें नजर आती हैं। इसी बीच मैथ्यूज काफी आगे निकल जाता है और आइजैक उसे कहता है कि वो उसे स्पॉटर से ठीक से देख नहीं पा रहा है। तब मैथ्यूज आइजैक से कहता है कि मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है कि तुम्हें अपना स्पॉटर बदल लेना चाहिए और कोई नया स्पॉटर ले लेना चाहिए। लेकिन आइजैक उसे कहता है कि यह स्पॉटर डीन का है और डीन अब इस दुनिया में नहीं है और उसने इस स्पॉटर को उसकी आखिरी निशानी के तौर पर अपने पास रखा हुआ है। तभी मैथ्यूज को वहां पर एक अमेरिकी सैनिक का रेडियो मिलता है और वो उसे उठाकर कंस्ट्रक्शन साइट के चारों तरफ घूमने लगता है। कुछ देर घूमने के बाद वह देखता है कि वहां पर जितने भी लोग मरे हैं उन्हें परफेक्ट हेडशॉट से मारा गया है, जिसके कारण अब उसे भी शक होने लगता है कि यहाँ पर जरूर कोई ना कोई sniper मौजूद है और उसे ढूंढने की कोशिश करने लगता है। वह सब आइजैक को भी बताता है, जिसे सुनकर आइजैक उसे तभी की तभी वापस आने के लिए बोलता है। लेकिन मैथ्यूज जैसे ही वापस मुड़ने लगता है तभी वह sniper गोली चला देता है जो मैथ्यूज के पेट में जाकर लगती है और वह वहीं गिर जाता है। आइजैक मैथ्यूज को बचाने के लिए जिगजैग की दौड़ लगाकर उसके पास पहुंचता है, पर तब तक वह sniper उस पर कई गोलियां चला देता है और एक गोली उसकी टांग में जाकर लग जाती है। आइजैक sniper की गोली से बचने के लिए पास की दीवार के पीछे छलांग लगा देता है ताकि उसे और गोली न लग जाए। आइजैक देखता है कि गोली लगने के कारण उसकी टांग से काफी खून बह रहा होता है और सबसे पहले वह अपने घाव पर पट्टी बांधता है। पट्टी बांधने के बाद वह अपने रेडियो को निकालता है ताकि वो बेस से हेल्प मांग सके, लेकिन वह देखता है कि उसका रेडियो गोली लगने के कारण टूट चुका होता है, जिसके कारण अब वह अपने बेस से कांटेक्ट नहीं कर पाएगा। वह वहां से मैथ्यूज को देखता है जो जमीन पर गिरा होता है और धीरे-धीरे अपनी गन को उठाने की कोशिश कर रहा होता है। आइजैक मैथ्यूज से बोलता है कि वो हिले नहीं, क्योंकि अगर sniper ने उसे हिलते हुए देख लिया तो वह उसे जान से मार देगा।
मैथ्यूज आइजैक की बात मान लेता है और उसी पोजीशन में लेट जाता है, लेकिन ज़्यादा खून बह जाने के कारण वह बेहोश हो जाता है। आइजैक मैथ्यू की तरफ दोबारा देखता है और समझता है कि मैथ्यू मर चुका है, जिसके कारण वो काफ़ी निराश हो जाता है। दूसरी तरफ आइजैक की टांग से भी काफ़ी खून बह चुका होता है और वह गोली को अपनी टांग से निकालने की कोशिश करता है, पर उसे ऐसा करने पर बहुत दर्द होता है। दर्द इतना ज़्यादा होता है कि वो बेहोश हो जाता है। थोड़ी देर बाद उसके रेडियो पर कुछ हलचल होती है, जिसके कारण वह होश में आता है। उसे लगता है कि उसके बेस वाले उससे कॉन्टेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं और वह उनसे हेल्प मांगने लगता है। आइजैक उनसे कहता है कि वे जितनी जल्दी हो सके एक रेस्क्यू टीम को वहां पर भेजें ताकि वो उसे वहां से निकाल सकें। दूसरी तरफ बेस से आवाज़ आती है और वो कहते हैं कि वो उसे देख नहीं पा रहे हैं और न ही उन्हें उसकी एग्जैक्ट लोकेशन का पता चल पा रहा है, इसलिए उसे अपनी पोजीशन बताने के लिए खड़ा होना पड़ेगा और वहीं से हवा में फायर करना होगा। यह सब सुनकर आइजैक को इस आदमी पर शक होने लगता है, क्योंकि sniper की ट्रेनिंग के वक्त उन्हें बताया जाता है कि उन्हें ऐसा कभी भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये रूल्स के खिलाफ होता है। दूसरा, आइजैक इस बात को भी नोटिस करता है कि इस आदमी का एक्सेंट बिल्कुल भी अमेरिकन नहीं है, जिससे आइजैक समझ जाता है कि यह वही sniper है जिसने अभी अभी मैथ्यूज और उस पर गोली चलाई है और उसने उसकी रेडियो फ्रिक्वेंसी को भी हासिल कर लिया है और अब वह उसकी लोकेशन को जानना चाहता है ताकि वो उस पर गोली चला सके। आइजैक उसे कहता है कि मैं तुम्हें पहचान गया हूँ, तुम वही sniper हो जिसने मुझ पर गोली चलाई है। जिसके जवाब में वह आदमी कहता है कि हाँ, मैंने ही तुम पर और तुम्हारे साथी पर गोली चलाई है और अब अगर तुम जिंदा रहना चाहते हो तो मुझसे बातें करते रहो। तभी आइजैक देखता है कि मैथ्यू जिंदा है और वह सिर्फ बेहोश है और वह ना चाहते हुए भी उस sniper से बातें करने लगता है ताकि वह उसका ध्यान भटका सके। वह आदमी अब आइजैक से पर्सनल सवाल पूछने लगता है कि तुम sniper कैसे बने और तुम्हारे परिवार में कौन कौन है। आइजैक उसके हर सवाल का जवाब देता है और उसे बातें में उलझा के रखता है। आइजैक उस sniper से पूछता है कि तुम कौन हो और तुम क्यों यहाँ के मासूम लोगों को मार रहे हो। यहाँ का युद्ध खत्म हो चुका है, तुमने जितने भी लोगों को मारा है वो यहाँ की pipeline में काम करने वाले वर्कर थे। आइजैक की बात सुनकर वह आदमी हंसने लगता है और कहता है कि कोई युद्ध खत्म नहीं हुआ है, तुम्हारे हमारे जैसे लोगों के लिए युद्ध कभी भी खत्म नहीं होता है। इतना कहने के बाद वह आदमी आइजैक से उसकी पर्सनल लाइफ के बारे में और कुछ बताने के लिए बोलता है, पर आइजैक उसकी बात से भड़क जाता है और वो कहता है कि वह उसे अब कुछ नहीं बताएगा। उसकी यह बात सुनकर वह आदमी भड़क जाता है और कहता है कि अगर वह ऐसा नहीं करेगा तो वह अभी अभी मैथ्यूज को मार देगा। यह सुनने के बाद आइजैक उस आदमी से पूछता है कि तुम मैथ्यूज का नाम कैसे जानते हो। तब वह आदमी कहता है कि वो तो यह भी जानता है कि तुमने ही डीन को मारा है। यह सब सुनकर आइजैक और भी भड़क जाता है क्योंकि डीन उसी की ही गलती के कारण मारा था। गोली चलाते वक्त आइजैक का निशाना चूक जाता है और गोली डीन को जाकर लग जाती है। आइजैक उस आदमी की बातों से परेशान होने लगता है, जिसके कारण उसे प्यास लग जाती है और वो पानी पीने के लिए अपनी बोतल को निकालता है तो देखता है कि उसकी बोतल खाली हो चुकी है क्योंकि उस sniper ने उसकी बोतल के बीच में गोली मारी थी, इसलिए अब उसके पास पीने के लिए बिल्कुल भी पानी नहीं बचता है। आइजैक अब और भी परेशान होने लगता है। वह आदमी उसे कहता है कि उसने ही उसकी बोतल पर गोली चलाई है और उसने ही उसकी रेडियो को भी गोली मारकर तोड़ा है ताकि वो किसी से कॉन्टैक्ट न कर पाए। वह आगे कहता है कि उसने ही जानबूझकर उसकी टांग पर गोली मारी है ताकि वो वहां से भाग न सके और वह जानता है कि अब उसकी मौत कितनी भयानक होने वाली है।
क्योंकि उसने उसके सारे रास्ते बंद कर दिए हैं। तब आइजैक उससे कहता है कि तुम बहुत बड़े आतंकवादी हो। वह आदमी आइजैक की बात पर हंस पड़ता है और कहता है कि तुम हमारे देश में आए हो और तुम्हारे हाथ में बंदूक है और तुम हम लोगों को मार रहे हो और तुम मुझे आतंकवादी कह रहे हो। और इसी बीच आइजैक अपने सपोर्टर से एक बहुत बड़े कचरे के ढेर को देखता है और वह समझ जाता है कि sniper वहीं पर है और उसी दिशा से गोली चला रहा है। आइजैक को यह भी समझने में देर नहीं लगती है कि यह sniper कोई आम sniper नहीं है, क्योंकि इस कचरे के ढेर में इतनी देर तक छुपे रहना और बिल्कुल सटीक निशाना लगाना किसी आम sniper के बस की बात नहीं है। और इसलिए आइजैक उसे कहता है कि तुम कहीं जुबा तो नहीं, लेकिन वह आदमी आइजैक की बात का जवाब ना में देता है और कहता है कि वह इस देश का एक साधारण सिविलियन है। आइजैक उसे दोबारा पूछता है कि कहीं तुम यूएस आर्मी के साथ तो नहीं थे और कहीं तुमने उन्हीं के साथ sniper की ट्रेनिंग तो नहीं ली और अब तुम उन्हें ही धोखा देकर उन्हें ही मारने लगे हो। तब वह आदमी कहता है कि नहीं, उसने यूएस आर्मी से कोई ट्रेनिंग नहीं ली है और वह सिर्फ उन्हीं लोगों को मारता है जो उसे मारने की कोशिश करते हैं। और अब वह आदमी आइजैक से पूछता है कि तुम सब यहाँ पर क्या कर रहे हो, अगर युद्ध खत्म हो चुका है तो उन्हें यहाँ पर नहीं होना चाहिए, तुम जैसे लोगों के कारण ही कितने मासूम लोगों की जानें जा रही हैं। तब आइजैक उसे कहता है कि अब उसके लिए कुछ भी मायने नहीं रखता है क्योंकि उसे पता है कि उसका अंत कैसे होने वाला है। वह आदमी तब आइजैक से कहता है कि अगर तुम मर गए तो वह उसकी जुबान काटकर मेडल के तौर पर अपने पास रखेगा और उसका सर उसके शरीर से अलग कर देगा। आइजैक उसकी बातें सुनकर अपना होश खोने लगता है और बेहोश हो जाता है। लेकिन कुछ देर बाद जब उसकी आंख खुलती है तो वह उस आदमी को डिस्टर्ब करने की कोशिश करता है और अपने हेलमेट को एक लकड़ी पर लगाकर अपने आप को खड़ा हुआ दिखाने की कोशिश करता है। लेकिन वह sniper इतना चालाक होता है और वह समझ जाता है कि ये आइजैक की कोई चाल है। इसके बाद आइजैक एक और चाल चलता है और पास के सोल्जर के पास जाकर उसकी गन को उठाने की कोशिश करता है, लेकिन इसी बीच उसका सपोर्टर टूट जाता है, जिसके कारण अब वो sniper की पोजीशन को बिल्कुल भी नहीं देख पाएगा। लेकिन वो देखता है कि मैथ्यूज होश में आ चुका है और उनकी सारी बातें सुन रहा होता है। तब आइजैक मैथ्यूज को बताता है कि वह sniper कचरे के ढेर के पीछे छुपा हुआ है और उसे उसकी पोजीशन को ढूंढने के लिए बोलता है। तब तक वह उस sniper को डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश करेगा और मैथ्यूज वैसे ही करता है। उसके हाथ में छोटी सी चीज होती है जो शीशे की तरह होती है, जिसकी मदद से वो उस sniper की पोजीशन को ढूंढने की कोशिश करता है। तब आइजैक उस sniper से बातें करने लगता है और वह sniper उसे बताता है कि कभी वो यहाँ पर एक टीचर हुआ करता था, लेकिन अमेरिकी हमलों में उसके सारे स्टूडेंट्स मारे गए, तब से वह हर अमेरिकी सैनिक को मार रहा है। तभी वहाँ पर बहुत तेज हवा चलने लगती है और हर तरफ रेत उड़ने लगता है और मैथ्यूज इसका फायदा उठाकर अपनी गन को उठाने की कोशिश करता है। बंदूक उठाने के बाद मैथ्यूज उस कचरे के ढेर पर गोली चलाने लगता है, लेकिन sniper भी उस पर गोली चला देता है और एक गोली उसके हाथ में जाकर लग जाती है और अब वह अपनी जान बचाने के लिए आइजैक की तरफ रेंगने लगता है। तभी sniper एक और गोली चलाता है और मैथ्यूज वहीं पर खत्म हो जाता है। यह सब देखकर आइजैक रोने लगता है। वह sniper एक बार फिर आइजैक से पूछता है कि तुम Iraq में क्या कर रहे हो। तब आइजैक उसे कहता है उसे नहीं पता, बस वो अपने परिवार के पास वापस जाना चाहता है। तब वह आदमी उसे कहता है कि वो उसे इतनी आसानी से यहाँ से नहीं जाने देगा और अगर उसे जिंदा रहना है तो उसे अपनी कहानी सुनाते रहना होगा।
तब आइजैक टूटने लगता है और बताता है कि उसने ही गलती से डीन को मारा था। दुश्मन पर गोली चलाते समय उसका निशाना चूक जाता है और गोली डीन को जाकर लग जाती है। तभी आइजैक अपने रेडियो पर कुछ हलचल सुनता है और देखता है कि बेस के लोग उससे कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहे होते हैं, पर रेडियो टूटा होने के कारण वह बस उनकी बातें सुन सकता है, उन्हें कुछ बता नहीं सकता है। तब आइजैक को सभी बातें समझ में आने लगती हैं कि जितने भी लोग यहाँ पर काम कर रहे थे उन्हें इस sniper ने पहले ही मार दिया था और फिर खुद उसने उन्हें बचाने के लिए हमसे कांटेक्ट किया था और यहाँ पर आने के लिए कहा था। यह उसी sniper की चाल है और वो एक एक करके सभी अमेरिकी सैनिक को ऐसे ही मार रहा है। तब आइजैक समझ जाता है कि वह आदमी कितना खतरनाक है और वो उससे कहता है कि वो अब मैथ्यूज पर गोली न चलाए क्योंकि वो कुछ देर में अपने आप ही मर जाएगा। इतना कहने के बाद वह फिर से बेहोश हो जाता है। कुछ देर बाद जब वह उठता है तो देखता है कि वहाँ शाम हो चुकी होती है और उसके पास कोई नहीं होता है और वह सोचता है कि शायद अब वह sniper भी सो चुका होगा और इसलिए वह मैथ्यूज की राइफल को अपने पास खींचता है और उस कचरे के ढेर पर निशाना लगाता है। तभी वो देखता है कि दो हेलीकॉप्टर उसकी तरफ आ रहे होते हैं और वह समझ जाता है कि यह लोग उसकी बेस से आ रहे हैं और वह अपने सामने वाली दीवार को गिरा देता है। तभी वह sniper उससे कहता है कि अब तक तो वो उसके साथ लुका छिपी का खेल खेल रहा था, अब जब उसके साथी यहाँ पर आ गए हैं अब इस गेम में और भी मजा आएगा। यह सब बातें सुनने के बाद आइजैक उस पर गोलियां चलाने लगता है और कुछ गोलियां उस कचरे के ढेर पर जाकर लगती हैं और वह sniper चुप हो जाता है। आइजैक को लगता है कि वह sniper मर चुका है और वह खड़ा हो जाता है और सोचता है कि अगर वो sniper जिंदा होगा तो वह उस पर गोली चला देगा, लेकिन उस पर कोई भी जवाबी हमला नहीं होता है और वह समझ जाता है कि sniper मर चुका है। तब तक वहाँ पर रेस्क्यू टीम भी पहुंच जाती है और वो उसे स्ट्रेचर पर लिटाकर ले जाने लगते हैं। तब आइजैक उन्हें बार बार sniper के बारे में बताने की कोशिश करता है और कहता है कि उन्हें पहले उस sniper को ढूंढना चाहिए और कचरे के ढेर की तरफ जाना चाहिए, पर हेलीकॉप्टर के शोर में उसकी आवाज़ किसी को भी सुन नहीं पाती है और वह उसे हेलीकॉप्टर पर ले जाते हैं। लेकिन जैसे ही हेलीकॉप्टर टेक ऑफ करता है वह sniper उन पर गोलियां चलाने लगता है और एक एक करके सबको मार देता है और कुछ देर बाद वह हेलीकॉप्टर भी क्रैश हो जाता है और आइजैक, मैथ्यूज और उसके सभी साथी मर जाते हैं। तब वह आदमी एक बार फिर से अमेरिकी बेस से कांटेक्ट करता है और वहाँ पर हेल्प के लिए किसी को भेजने के लिए बोलता है और इस तरह से उसका गेम फिर से शुरू हो जाता है और मूवी यहीं खत्म हो जाती है। फ्रेंड्स, अगर आपको इस मूवी की एक्सप्लेनेशन पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हम अब तक ऐसे वीडियो लाते रहें। और अंत में इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।